Hello friend, this is Alpana Singh. तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, आज हम आप सभी लोगों के लिए CTET january 2024 के लिए सामाजिक अध्ययन की क्लास लाए हैं, ठीक है, जिसे हम लोग शॉर्टकट में फ्रेंड्स SST बोलते हैं, ठीक है। और हमारा जो टारगेट रहेगा फ्रेंड्स कि हम लोग अपने 60 में आउट ऑफ 60 ला सके, ठीक है। और जो क्वेश्चन फ्रेंड्स होंगे हमारे ये एनसीईआरटी बेस पर होंगे और कुछ इसमें पेडागॉजिकल क्वेश्चन भी होंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज ये क्लास जो है आपकी SST की थोड़ी सी लेट है, ठीक है, बट आप लोग कहीं जाइएगा नहीं, आप लोग क्लास को अटेंड जरूर करिएगा, क्योंकि इसमें फ्रेंड्स जो भी हम क्वेश्चन कराने जा रहे हैं ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से संबंधित है, यानी कि जो भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं क्वेश्चन, ठीक है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन और कुछ वो भी क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग फ्रेंड्स अपने क्वेश्चन की ओर चले, उसके पहले आप लोग सभी लोग चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए, ठीक है, और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि हमारी कोई भी CTET की नोटिफिकेशन यानी कि कुछ भी आपका क्लास चलती है, वीडियो आती है तो वो तुरंत आपके पास जाए और तुरंत ही आप लोग पढ़ाई कर सके, ठीक है। तो इसलिए आप लोग सब चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है, अपने दोस्तों को शेयर करिए और एक लाइक भी करिए और साथ ही साथ आप लोग बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन है क्या कहता है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है, ठीक है, यानी कि कौन सा आप, यानी कि कौन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है। पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता, सेकेंड ऑप्शन है संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता, और थर्ड है आपका कि लोकसभा सदस्य, और लास्ट आपका फोर्थ ऑप्शन है फ्रेंड्स की विधानसभा के सदस्य यानी जिसे हम लोग विधायक बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है कि जो आपके राज्यसभा है, ठीक है, यानी कि कौन आपके राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है। तो देखिए फ्रेंड, जो आपके राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करता है वो आपके विधायक होते हैं, यानी कि जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वही राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स, जो एक राज्यसभा होती है ये आपका एक स्थायी सदन होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा कि जो राज्यसभा होता है फ्रेंड्स ये आपका स्थायी सदन होता है, जो इसकी अधिकतम संख्या होती है वो आपकी 250 होती है, ठीक है, जिसके आपके 238 सदस्य जो होते हैं फ्रेंड्स उनका चुनाव राज्यों की विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है, ठीक है। और जो आपके 12 सदस्य हैं फ्रेंड्स ये आप इनका चयन आपके राज, राष्ट्रपति साहित्य विज्ञान कला आदि क्षेत्रों से करते हैं, ठीक है, यानी कि राष्ट्रपति इनका चयन करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपकी राज्यसभा है, ठीक है, ये कभी भी भंग नहीं होता है, ठीक है, बल्कि एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल प्रत्येक दो साल में पूरा हो जाता है, ठीक है, और इसके सदस्य जो होते हैं वो, वो आपके छह साल के लिए चुने जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो राज्यसभा का कार्यकाल होता है फ्रेंड्स वो आपका छह साल का होता है, और जैसे कि आप लोग जानते होंगे जो लोकसभा का कार्यकाल होता है वो आपका पांच वर्ष का होता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। और देखिए फ्रेंड, जो राज्यसभा के सभापति होते हैं वो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। और भारत के फ्रेंड्स वर्तमान टाइम में उपराष्ट्रपति कौन है ये आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, एक क्वेश्चन आप लोग के लिए। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट होगा, ओके।
तो चलिए सबसे अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ठीक है। पहले क्वेश्चन को कंप्लीट करते हुए क्वेश्चन है कि भारत द्वारा निम्नलिखित में से किस शासन प्रणाली को अपनाया गया था, ठीक है, यानी कि ये जो भारत द्वारा आपके किस शासन प्रणाली को अपनाया गया था। पहला ऑप्शन है संसदीय और एकात्मक, दूसरा है राष्ट्रीय और संघीय, और थर्ड ऑप्शन है यानी कि तीसरा राष्ट्रपति और एकात्मक, और लास्ट आपका चौथा ऑप्शन है कि संसदीय और संघीय, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपके भारत द्वारा, ठीक है, कौन सी शासन प्रणाली को अपनाया गया था, तो ये आपके फ्रेंड्स संसदीय और संघीय प्रणाली को भारत द्वारा, ठीक है, अपनाया गया था। यानी कि देखिए फ्रेंड, जो भारत है वो आपकी संविधान, जो आपका संविधान है, ठीक है, संविधान में जो अनुच्छेद चौहत्तर है यानी कि 74 आर्टिकल है, और आपका जो 75 आर्टिकल है, ठीक है, इसमें आपका केंद्र में संसदीय यानी कि संघीय प्रणाली और अनुच्छेद एक और एक राज्यों में संसदीय प्रणाली के बारे में जिक्र किया गया है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, आप लोग को नहीं पता होगा, अभी जाकर के आप लोग लूसेंट की बुक उठाइए और अपने अनुच्छेद को देखिए, यानी कि जो संविधान दिया है भारतीय संविधान, उसको आपको जाकर के पढ़िए एक बार, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसमें देखिए फ्रेंड्स, जो राष्ट्रपति होते हैं वो नाम पात्र की कार्यपालिका है, ठीक है, और जबकि प्रधानमंत्री एवं उसका मंत्रिमंडल होता है वो वास्तविक कार्यपालिका है, ठीक है। तो यहाँ पर केवल एक लाइन में आंसर समझिएगा कि जो भारत द्वारा किस शासन प्रणाली को अपनाया गया था, तो वो आपका संसदीय और संघीय प्रणाली है, ठीक है। आप लोग एक बार जो संघीय प्रणाली है, ठीक है, यानी कि जो आपके अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, एक सौ चौसठ में दिया गया है संसदीय प्रणाली के बारे में, ये भी आप लोग पढ़िएगा। और जो चौहत्तर पचहत्तर आपका संविधान, यानी कि जो संविधान का आर्टिकल है, ठीक है, उसको भी आप जाकर एक बार देखिएगा, उसमें आपके संघीय यानी कि संसदीय प्रणाली के बारे में दिया है, ओके। तो चलिए यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि अनुसूचित जातियों के लिए कितने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित है, ठीक है, यानी कि जो अनुसूचित जाति है उनके लिए कितने संसदीय निर्वाचित क्षेत्र आरक्षित हैं। पहला ऑप्शन है 48, दूसरा है ऑप्शन आपका 84 और थर्ड है कि 47 और आपका लास्ट फोर्थ ऑप्शन है 74, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड, जो अनुसूचित जातियों के लिए कितने संसदीय निर्वाचित क्षेत्र हैं, ठीक है, यानी कि निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित हैं, वो आपके फ्रेंड्स 84 है, ठीक है, यानी कि राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड चौरासी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को ओर चलेंगे। यहाँ पर आपका सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि भारत में अस्पृश्यता प्रथा के कारण, ठीक है, ये आप सभी के यानी कि जो पॉलिटिकल है, ठीक है, जो हम लोग नागरिक शास्त्र पहले बोलते थे, अब इसे पॉलिटी यानी कि राजनीति विज्ञान बोल दिया गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए फ्रेंड्स, जो आपके भारत में अस्पृश्यता प्रथा के कारण जो निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है, ठीक है, आपको बताना है कि जो अस्पृश्यता प्रथा है, ठीक है, इसके कारण आपके किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका क्षमता का अधिकार, दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, थर्ड है शोषण के विरुद्ध अधिकार और आपका लास्ट ऑप्शन फोर्थ है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो आपका अस्पृश्यता है, ठीक है, इसमें आपकी समानता का जो अधिकार होता है, यही आपके मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है इसमें, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स जो देखिए आपके भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह है, ठीक है, कितना है, सेवनटीन, ठीक है, अनुच्छेद सत्रह है, उसमें आपकी अस्पृश्यता का निषेध किया गया है, ठीक है। और आपके जो अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए फ्रेंड्स इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि समानता का अधिकार। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं, ध्यान दीजिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के संविधान के अनुसार कौन सा, यानी कि इन चार ऑप्शनों में से कौन सा आपका मौलिक अधिकार नहीं है। पहला ऑप्शन है शिक्षा का अधिकार, सेकंड है शोषण के विरुद्ध अधिकार, थर्ड है धर्म की आज़ादी का अधिकार और फोर्थ ऑप्शन लास्ट है कि संपत्ति का अधिकार, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, कौन सा अब मौलिक अधिकार नहीं रहा, तो ये आपका आप कौन सा हो जाएगा राइट ऑप्शन, संपत्ति का अधिकार, ठीक है। देखिए फ्रेंड, जो भारतीय संविधान है इसके द्वारा जो आपकी प्रदत्त आपकी संपत्ति के अधिकार है, ठीक है, इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से संपत्ति के मौलिक अधिकार यानी कि अनुच्छेद वन एफ को समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। और आपके इस अध्याय के जो इकतीस है, ठीक है, इसके अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ क में संवैधानिक अधिकार के रूप में समाविष्ट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा कि कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, तो जो आपका संपत्ति का अधिकार है ये अब आपका मौलिक अधिकार नहीं रहा है, ठीक है। तो यानी कि राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि अस्पृश्यता डैश के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है, यानी कि जो अस्पृश्यता है फ्रेंड्स वो किसके आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। पहला ऑप्शन है आपका शारीरिक विकलांगता, दूसरा है लिंग, तीसरा है जाति और चौथा है आपका वंश, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो आपकी अस्पृश्यता होती है यानी कि जो छुआछूत वाली बात होती है, भेदभाव, ठीक है, वो आपके जाति यानी कि जो आपकी जाति होती है, ठीक है, इसको संदर्भित करती है। देखिए जो उच्च जाति वाले होते हैं वो निम्न जातियों से जैसे कि अस्पृश्यता का भाव रखते थे, ठीक है, बट प्रेजेंट टाइम में बहुत कम हो गया है ऐसा, बट यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन पूछा गया है कि मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है। पहला ऑप्शन है राष्ट्रपति, दूसरा है प्रधानमंत्री, तीसरा है राज्यपाल और फोर्थ ऑप्शन है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। तो देखिए जो मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो ये आपके राज्यपाल बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। यानी कि राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। देखिए जिस प्रकार फ्रेंड्स संघ का मंत्रिपरिषद का प्रधान भारत का प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, उसी प्रकार देखिए जो राज्य का मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है वो आपका मुख्यमंत्री होता है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो संविधान है इसके अनुसार जो मुख्यमंत्री की आपकी नियुक्ति होती है वो राज्यपाल करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
देखिए क्वेश्चन है कि राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? वहाँ पे देखिए पिछला क्वेश्चन आपका मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है और यहाँ पर आपके क्वेश्चन है कि राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है। पहला ऑप्शन है आपका प्रधानमंत्री, दूसरा है मुख्यमंत्री, थर्ड ऑप्शन है आपका भारत के मुख्य न्यायाधीश और चौथा है आपका राष्ट्रपति, ठीक है। तो देखिए जो राज्यपाल की नियुक्ति करता है वो आपका राष्ट्रपति करता है, ठीक है। देखिए जो संविधान का अनुच्छेद आपका एक सौ सत्तावन और एक सौ अट्ठावन है, ठीक है, यानी कि 157 और 158 में जो राज्यपाल पद के लिए योग्यता बताई गई है फ्रेंड्स, ठीक है, इसके मुताबिक वही व्यक्ति राज्यपाल बन सकता है जो भारत का नागरिक हो, ठीक है, और 35 वर्ष की आयु अपनी पूरी यानी कि पूरी कर चुका हो, ठीक है, संसद यानी कि जो अपने या फिर राज्य का जो विधानमंडल है, ठीक है, उसके किसी भी सदन का सदस्य न हो, ठीक है, तो ये आपके किसी भी लाभ के पद पर न हो और पिछले कुछ समय में सक्रिय राजनीति में भाग न लिया हो, ठीक है, और केंद्र सलाह की यानी सॉरी केंद्र सरकार की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन आपका फोर्थ होगा, बिल्कुल करेक्ट, यानी कि राष्ट्रपति। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है, ठीक है। इस देखिए ये जितने भी आपके क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, ठीक है, कि मुख्यमंत्री की चुनाव, ये सॉरी मुख्यमंत्री का नियुक्ति कौन करता है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है। अब यहाँ पर देखिए प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है, फिर से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन है मंत्रियों की परिषद, सेकेंड है मुख्यमंत्री और थर्ड है संसद और चौथा है आपका सांसद और विधायक, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा फ्रेंड्स कि जो प्रधानमंत्री है उनका चुनाव कौन करता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा सांसद, ठीक है। देखिए जो भारत के संविधान है फ्रेंड्स, उसमें आपकी प्रधानमंत्री को सरकार का प्रमुख बताया गया है, ठीक है। उन्हें राष्ट्रपति का प्रमुख सलाहकार कहा जाता है, ठीक है। और साथ ही वे लोकसभा में बहुमत दल के लीडर होते हैं। कौन? आपके प्रधानमंत्री, ठीक है। और जो प्रधानमंत्री होता है फ्रेंड्स, वो भारत सरकार की कार्यप्रणाली को सुचारू रूप से चलाते हैं, ठीक है। और देखिए जो भारत में प्रधानमंत्री है उनका चुनाव जो है फ्रेंड्स वो आपके संसद यानी कि संसद अपने दल के प्रमुख व्यक्ति के रूप में करते हैं, ठीक है। वह भारत का भी सॉरी वो भारत सरकार की कार्यपालिका का प्रधान होता है और सरकार के कार्यों के प्रति अपने संसद को जवाबदेह भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। फिर से देखिए एक क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको भारत का पहला नागरिक कहा जाता है, ठीक है। आपको बताना है कि भारत का सबसे पहला नागरिक कौन होता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश, गृह मंत्री, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। तो देखिए फ्रेंड जो भारत का पहला नागरिक कहलाता है वो आपका राष्ट्रपति होता है, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, इतना काफी है यहाँ पर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको भारत में राज्य का पहला नागरिक कहा जाता है। वन मिनट, यहाँ पर लगता है एक ही क्वेश्चन डबल बार हो गया है क्या। पहला नागरिक फिर से वही आ गया, पहला नागरिक।
अच्छा इसमें वन मिनट देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में कुछ अलग था, ठीक है, यहाँ पर राष्ट्रपति था और यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो अब आपको बताना है, देखिए क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किसको भारत में राज्य का पहला नागरिक कहा जाता है, ठीक है, यानी कि वहाँ पर तो वो भारत का प्रधानमंत्री सॉरी आपका राष्ट्रपति जो है वो पहला नागरिक था, ठीक है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किसको भारत में राज्य का पहला नागरिक कहा जाता है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सेकेंड ऑप्शन है गृह मंत्री और थर्ड है कि राज्यपाल और फोर्थ है आपका मुख्यमंत्री, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, बिल्कुल करेक्ट होगा राज्यपाल, ठीक है। देखिए यानी कि जो भारत है, ठीक है, भारत में राज्य का जो पहला नागरिक होता है वो आपका राज्यपाल होता है, ठीक है। यानी कि सबसे करेक्ट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है कि वर्तमान लोकसभा, ठीक है, यानी कि 2014 के 14 के बाद, ठीक है, है, यानी कि आपको बताना है कि वर्तमान लोकसभा 2014 के बाद कौन सी है। पहला ऑप्शन है तेरहवीं, सेकंड है चौदहवीं और आपका थर्ड ऑप्शन है पंद्रहवीं और चौथा आपका ऑप्शन है सोलहवीं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यानी कि वर्तमान जो आपका वन मिनट, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो क्वेश्चन पूछा गया है कि जो वर्तमान लोकसभा है, I hope friends आप लोगों को आवाज आ रही होगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप लोग जान लीजिए फ्रेंड्स कि देखिए जो सोलहवीं लोकसभा थी, ठीक है, उसका कार्यकाल आपका 2014 से लेकर के 2019 तक रहा था, ठीक है। और उसके बाद फ्रेंड्स देखिए जो चुनाव आयोग है उसके द्वारा आपकी सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई थी, ठीक है। तो जो सत्रहवीं चुनाव लोकसभा कार्यक्रम का चुनाव है फ्रेंड्स वो आपका 2019 से लेकर के 23 तक होगा और वर्तमान में आपका 2023 चल रहा है फ्रेंड्स। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपकी आ, क्या हो जाएगा, सोलह सत्रहवीं होगा, जो कि ऑप्शन में ही नहीं दिया है, ठीक है। तो इसको हम लोग हटा देंगे, यहाँ पर सोलहवीं की जगह सत्रहवीं कर देंगे, ठीक है। तो राइट ऑप्शन आप लोग फोर मानिएगा, इसमें सत्रह कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। और जो क्वेश्चन पेपर है फ्रेंड्स ये आपके 2018 के है, ठीक है। तो ये 2018 में क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग 2018 को नहीं लेकर के आप लोग 2023 को देखिए, ठीक है। तो 2023 2024 आएगा, तो यहाँ पर हमारी सत्रहवीं होगी लोकसभा, ठीक है। वर्तमान लोकसभा जो है वो आपकी सत्रहवीं है और लोकसभा के अध्यक्ष कौन से हैं फ्रेंड्स, ये आपके ओम बिरला साहब है, ठीक है, ओम बिरला साहब। तो यहाँ पर सत्रहवीं होगी, आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भारत का वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? नरेंद्र मोदी, प्रतिभा पाटिल, एम वेंकैया नायडू और फोर्थ है आपका रामनाथ कोविंद। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स जो वर्तमान में आपके राष्ट्रपति हैं वो आपके द्रौपदी मुर्मू साहब है, जो कि इन चारों ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो हम आप लोगों को बता दे रहे हैं जब भी ऑप्शन में आएगा, क्योंकि देखिए ये आपके 2018 के क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। मैंने जानबूझ करके इन सब क्वेश्चन को लिए हैं ताकि मैं आप सभी को अच्छे तरीके से बता दूं, ठीक है, कि जब क्वेश्चन में ना रहे तो आप लोग एक बार ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये आपके जो क्वेश्चन पेपर है ये आपके 2018 के दिए गए हैं, ठीक है। तो वर्तमान टाइम में आपके जो राष्ट्रपति हैं वो आपके द्रौपदी मुर्मू साहब हैं, ठीक है? तो इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है? यहाँ पर रामनाथ कोविंद है, मान लीजिए यहाँ पर द्रौपदी मुर्मू रहता तो आपका राइट ऑप्शन फोर्थ होगा, ठीक है? तो इस क्वेश्चन को हम लोग छोड़ देंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है? ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के संविधान में किसका उल्लेख नहीं किया गया है। पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स की राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के, सेकंड है सरकार का ढांचा, थर्ड है आपका राजनीतिक दलों के नाम और चौथा है आपका नागरिकों के अधिकार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो भारत के संविधान में किसका उल्लेख नहीं किया गया है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो राजनीतिक दलों के नाम है ये आपके भारत के संविधान में उल्लेख नहीं है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि राज्यसभा में सदस्यों को कौन नामांकित करता है, ठीक है, यानी कि जो राज्यसभा है उसमें सदस्यों को कौन नामांकित करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और आपका लास्ट ऑप्शन है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। तो देखिए जो राज्य सॉरी राज्यसभा में फ्रेंड्स सदस्यों को कौन नामांकित करता है, तो वो आपके राष्ट्रपति हैं, ठीक है। राज्यसभा में देखिए फ्रेंड्स जो भारतीय लोकतंत्र की ऊपरी प्रतिनिधि हो, सभा होती है, ठीक है, ये एक स्थायी सदन होता है जिसके एक तिहाई सदस्यों का चयन प्रत्येक दो वर्ष के बाद किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा friends option number second sorry first ही आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा कि जो राज्यसभा में सदस्यों को कौन नामांकित करता है, तो वो आपके राष्ट्रपति साहब करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था, ठीक है, अध्यक्ष था पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था। पहला ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी, सेकंड है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और थर्ड है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, चौथा है आपका फोर्थ कि जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि जो भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था वो आपके कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल था, ठीक है, यानी कि भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल कौन था। पहला ऑप्शन है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, दूसरा ऑप्शन है बी पट्टाभी सीतारमैया और थर्ड है कि टी टी कृष्णमाचारी और चौथा है आपका सी राजगोपालाचारी। तो जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका सी राजगोपालाचारी होगा। यही आपके यानी कि एकमात्र भारत के भारतीय गवर्नर जनरल थे, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और ये आपके बहुत ही इजिकल क्वेश्चन है, ठीक है। यदि आप लोग लूसेंट का विविध पढ़ लेते हैं तो ये सब आपका तैयार हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान कब अपनाया गया था, ठीक है, यानी कि जो भारत का संविधान है वो कब अपनाया गया था। पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, सेकेंड है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस।
तीसरा है आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और लास्ट आपका फोर्थ ऑप्शन है 26 जनवरी 1950। तो देखिए फ्रेंड्स, जो भारत का संविधान यानी कि कब अपनाया गया था, तो ये आपका फ्रेंड्स 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज थोड़ी सी क्लास हमारी लेट है बट कोई बात नहीं, आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, देखते हैं क्या है कि निम्नलिखित में से किसने भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी, यानी कि किसने भारत की रियासत, रियासतों को, ठीक है, रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी। पहला ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, सेकंड है सरदार वल्लभ भाई पटेल, थर्ड है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और चौथा है friends last four C Rajagopalachari, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यानी कि भारत यानी कि किसने भारत की जो रियासत थी उसको एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी, तो वो आपके फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, ठीक है। यानी कि राइट ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलें, देखते हैं क्या है क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य करता है, ठीक है, यानी कि कौन भारत के संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य करता है। पहला ऑप्शन है केंद्र सरकार और राज्य सरकारें, सेकंड है राज्य सरकारें और स्थानीय सरकार सॉरी स्थानीय सरकारी निकाय, और थर्ड है आपका केंद्र शासित प्रदेश, और चौथा है स्थानीय सरकारी निकाय। तो देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत सॉरी कि निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कार्य करता है फ्रेंड्स वो आपका केंद्र सरकार और राज्य सरकार है, ठीक है, जो कि आपकी समवर्ती सूची में ये दोनों ही पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलते हैं, देखते हैं क्या है क्वेश्चन है। देखिए आज के जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये ज्यादातर आपके पॉलिटी से संबंधित है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे। पहला ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी, सेकंड है doctor B R Ambedkar, third है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और फोर्थ ऑप्शन है आपका जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि कौन आपकी भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे, तो वो आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर अध्यक्ष थे, ठीक है, समिति के, यानी कि मसौदा समिति के जो अध्यक्ष थे वो आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड बिल्कुल करेक्ट होगा। देखिए जो मसौदा समिति होता है इसी को हम लोग प्रारूप समिति भी बोलते हैं, ठीक है, यानी कि प्रारूप समिति या फिर मसौदा समिति। इसका गठन कब हुआ था फ्रेंड्स, उन्नीस सॉरी उनतीस अगस्त, यानी कि ट्वेंटी नाइन अगस्त आपका 1947 को हुआ था, ठीक है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन करेक्ट हो गया होगा सेकंड। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
अगला क्वेश्चन है कि 18वीं सदी में किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया, ठीक है? क्वेश्चन है कि 18वीं सदी में किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था? पहला ऑप्शन है मुर्शिद कुली खान, सेकंड है नादिर शाह और थर्ड है आपका अली वर्दी खान, फोर्थ है बुरहान उल मुल्क, ठीक है? तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट ही बिल्कुल करेक्ट होगा, मुर्शिद अली कुली खान, ठीक है? यानी कि फ्रेंड जब 18वीं सदी थी, ठीक है, उसमें जो मुर्शिद अली कुली खान थे, इनके नेतृत्व में जो बंगाल है वो धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया कि बहादुर शाह ज़फ़र आखिरी मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद किसी भी वंशज को शासक के रूप में पहचाना नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये आपको बताना है कि किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया था कि जो बहादुर शाह ज़फ़र हैं, ठीक है, ये आपके आखिरी मुगल सम्राट होंगे और इनकी मृत्यु के बाद किसी भी वंशज को सॉरी किसी भी वंशज को शासक के रूप में पहचाना नहीं जाएगा। पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स लॉर्ड डलहौजी, सेकंड है आपका विलियम बेंटिक, थर्ड है लॉर्ड कैनिंग और फोर्थ है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, यानी कि लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। देखिए फ्रेंड जो बहादुर शाह ज़फ़र है, ठीक है, उनको अठारह में बादशाह बनाया गया था, लेकिन तब तक देश के काफ़ी बड़े इलाके पर अंग्रेज़ों का जो है कि कब्जा हो चुका था, ठीक है। जब आपका अठारह सौ सत्तावन में फ्रेंड्स क्रांति के साथ जब देश सभी विद्रोही सैनिकों और राजा महाराजाओं ने उन्हें हिंदुस्तान का सम्राट माना और उन्होंने भी अंग्रेज़ों को खदेड़ने का आह्वान किया, ठीक है, और पूरे पूरे भारत पर आपके अंग्रेज़ों के खिलाफ जगह जगह लामबंदी होने लगी थी, जिसकी वजह से एक समय ऐसा लगा कि अब अंग्रेजी हुकूमत समाप्त हो जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स जो तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है, इसने अपने विद्रोह पर काबू कर लिया और लॉर्ड कैनिंग ने ही यह निर्धारित किया था कि जो ब्रिटिश सॉरी यहाँ के जो ब्रिटिश हैं, ठीक है, हाथ में ले लिया जाएगा, ठीक है, और क्योंकि जो उचित प्रशासन स्थापित करने के लिए ब्रिटिश शासन व्यवस्था की ज़रूरत थी, ठीक है, और इन्हीं बातों का ध्यान में रखते हुए जो बहादुर शाह ज़फ़र पर उसने मुकदमा चला दिया था, ठीक है, यानी कि इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो बहादुर शाह हैं उन पर मुकदमा चलाया गया था और उन्हें रंगून निर्वासित कर दिया गया था, जहां उन्होंने अंतिम सांस ली थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है कि किस गवर्नर जनरल ने घोषित किया कि अवध पर गलत तरीके से शासन किया जा रहा था और उचित प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए ब्रिटिश शासन की आवश्यकता थी। यानी कि किस गवर्नर जनरल ने ये घोषित किया था कि जो अवध है उस पर गलत तरीके से शासन किया जा रहा था और उचित प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए ब्रिटिश शासन की आवश्यकता थी। पहला ऑप्शन है आपका लॉर्ड रिपन, सेकेंड है आपका लॉर्ड कैनिंग और थर्ड है लॉर्ड डलहौजी और फोर्थ है आपका लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड होगा कि लॉर्ड डलहौजी, ठीक है।
यानी कि लॉर्ड डल डलहौजी जो आपके गवर्नर जनरल थे फ्रेंड्स, ठीक है, इन्होंने ही घोषित किया था कि जो अवध अवध है उस पर गलत तरीके से शासन किया जा रहा था और उचित प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए ब्रिटिश शासन की आवश्यकता थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है कि कानपुर के किस शासक ने खुद को पेशवा कहा, ठीक है, यानी कि कानपुर का जो शासक था, ठीक है, उसने खुद को पेशवा कहा, तो वो कौन सा शासक था? पहला ऑप्शन है नाना साहब, सेकंड है आपका बाजीराव प्रथम, और थर्ड है बाजीराव द्वितीय, और चौथा है आपका फोर्थ बहादुर शाह जफर, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा, नाना साहेब, ठीक है, यानी कि जो कानपुर के नाना साहब शासक थे, ठीक है, इन्होंने खुद को ही पेशवा कहा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि कारखाने के विषय में पढ़ाने के लिए, ठीक है, कारखाने के विषय में पढ़ाने के लिए सबसे उपयोगी विधि होगी, यानी कि जो कारखाना है उसके बारे में पढ़ाने के लिए सबसे उपयोगी विधि कौन सी होगी? पहला ऑप्शन है एक कहानी सुनाना, सेकंड है किसी विशेषज्ञ को निमंत्रित करना, और थर्ड है कि किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना, और फोर्थ है कि एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाना। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि जब आप कारखाने के विषय में आप पढ़ाने जा रहे हैं, ठीक है, तो वहां पर जो फ्रेंड्स आपकी सबसे उपयुक्त विधि होगी वो आपका होगी कि किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित कराएं, ठीक है, कारखाने विषय को पढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स की जो एडुसेट है, ठीक है, उससे क्या अभिप्राय है, यानी कि एडुसेट से क्या अभिप्राय है। पहला ऑप्शन है कि रॉकेट जिसका उपयोग मानव निर्मित उपग्रहों को सूर्य की कक्षा में स्थापित करने के लिए किया जाता है, ठीक है, और सेकंड है कि सौरमंडल में खोजा गया एक नया ग्रह, और तीसरा है आपका कि एक क्षुद्र ग्रह जो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में पाया जाता है, और फोर्थ है कि एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह। तो देखिए फ्रेंड, जो एडुसेट है, ठीक है, उसका जो अभिप्राय है वो ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट है कि जो एडुसेट है फ्रेंड्स, ये आपका एक क्षुद्र ग्रह जो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाया जाता है, ठीक है, यही आपका एडुसेट कहलाता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका थर्ड नहीं होगा, वन मिनट, ठीक है, जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा। ये आपका एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह है जो आपका एडुसेट है, ठीक है, क्या है ये? एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह है जो आपका देखिए फ्रेंड, जो भारत है वो अपने पहले शिक्षा उपग्रह का सफल प्रक्षेपण जो है वो 20 सितंबर 2004 को इसरो के शार अंतरिक्ष केंद्र से किया था, ठीक है, जिसका नाम एडुसेट रखा गया था। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट होगा। सॉरी मुझसे बाय मिस्टेक थर्ड बोला गया है, ठीक है, यहाँ पर आपका फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट होगा।
चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन है कि पंचवाड़ी और बीजक में निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? यानी कि जो पंचवाड़ी है और जो बीजक है, ठीक है, इनमें से निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? पहला ऑप्शन है मीराबाई, दूसरा है कबीर, तीसरा ऑप्शन है आपका गुरु नानक और लास्ट फोर्थ ऑप्शन है रविदास, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर कबीर का होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो जो आपके कबीर हैं, ठीक है, इनको ही देखिए फ्रेंड्स, कबीर या फिर भगत कबीर पंद्रहवीं सदी के भारतीय रहस्यवादी कवि और संत थे, ठीक है, और वे हिंदी साहित्य की भक्तकालीन युग के ज्ञानाश्रयी निर्गुण शाखा के काव्य धारा के प्रवर्तक थे ये, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि एलोरा की गुफा की भित्ति चित्र, ठीक है, एलोरा की गुफा की भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है, किस काल की कृति है, ठीक है। पहला ऑप्शन है गुर्जर प्रतिहार काल, ठीक है, और सेकंड है यहाँ पर राष्ट्रकूट काल, थर्ड है आपका चालुक्य काल और फोर्थ है आपका गुप्त काल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि जो आपकी एलोरा की गुफा के भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह, ठीक है, और यानी कि जो पुरुष सिंह है, ठीक है, उनके रूप में दिखाया गया है, तो ये आपके किस काल की कृति है? तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो आपके राष्ट्रकूट काल है, ठीक है, यानी कि इसी काल की कृति है जो नरसिंह वाली है, ठीक है, यानी कि पुरुष वाली जो भी है, यहाँ पे क्या दिया था ना, ठीक है, नरसिंह यानी कि पुरुष सिंह के। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि राष्ट्रकूट काल के। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अब हमारा ये लास्ट क्वेश्चन आपका आज का होगा, ठीक है, यानी कि टॉप थर्टी क्वेश्चन जो आपके एसएसटी के हो रहे हैं, ये आपके लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता है, यानी कि कौन सा संगठन आपके उपनिषद में आस्था रखता है। पहला ऑप्शन है आपका ब्रह्म समाज, सेकेंड है आपका रामकृष्ण मिशन, थर्ड है आपका सत्यशोधक समाज और फोर्थ है आपका सेवा समाज। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता है, तो ये आपका फ्रेंड्स ब्रह्म समाज होगा, ठीक है, राइट ऑप्शन जो होगा ब्रह्म समाज होगा। देखिए फ्रेंड जो 1828, ठीक है, अठारह सौ अट्ठाईस में देखिए फ्रेंड जो ब्रह्म समाज था, ठीक है, इसको राजा राम मोहन और द्वारकानाथ टैगोर ने स्थापित किया था, ठीक है। और ये फ्रेंड्स ये आपके भारत का एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन था जिसने बंगाल के पुनर्जागरण युग को प्रभावित किया था, ठीक है। और इसके प्रवर्तक फ्रेंड्स आपके राजा राम मोहन राय हैं, ठीक है, अपने समय के ये विशिष्ट समाज सुधारक थे। तो चलिए यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अभी तक जिन लोगों ने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर दीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana, ओके, और कंटिन्यू फ्रेंड्स आप लोग चैनल से हमारे जुड़े रहिए, ठीक है। जो भी आपकी प्रैक्टिस सेट होते हैं, आज आपकी सीडीपी की क्लास नहीं चलेगी, कल से आपकी हिंदी एसएसटी और सीडीपी तीनों की क्लास रेगुलर कंटिन्यू चलेगी, ओके। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, मिलेंगे अपनी अगली क्लास यानी कि कल, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।